मा बनने वाली है राखी सावंत प्रेगनेंसी पर इशारो इशारो में दिया हिंट राखी सावंत इन दिनों बॉइफ्रेंट आदिल खान दुरानी संग अपनी शादी को लेकर सुर्खियों में है राखी सावंत जहां अपनी शादी को लीगल बता रही है और उन्होंने वीडियोज और तस्वीरे भी शेयर की है वहीं आदल खान इस शादी को ना इंकार कर रहे हैं और ना हिस्विकार वहीं अब राखी का एक बयान वाइरल हो रहा है और लोग तो ये अंदाजा भी लगा रहे हैं कि शायद राखी प्रेगनेंट है दरसल राखी सामत ने नव भारत टाइम्स को दिए गए इंटर्व्यू में प्रेगनेंसी और सिंगल मदर होने को लिकर बात की राखी ने कहा आदल के साथ अपनी शादी से मैं बहुत खुश हूँ मैं नहीं जानती कि वो इससे इंकार क्यों कर रहे हैं उनके इंकार से मैं शौक हूँ मैं उनसे साथ महिने से ही शादी की सच्छाए दुन्या के सामने बताने के लिए कह रही थी मैं एक सिलेब्रिटी हूँ और मीड़ सिंदगी से जूड़ी बाते छुप नहीं सकती हैं हो सकता है कि मैं प्रेगनेंट हो जाओ या कुछ भी हो जाए प्रेगनेंसी ही नहीं राखी सामत ने सिंगल पारेंटे के बारे में भी बात की अक्ट्रस ने प्रेगनेंसी को लेकर आगे कुछ भी कहने से साफ इंकार कर दिया था उन्होंने कहा कि वो इस बारे में अभी कुछ भी नहीं कहना जाती राखी ने कहा शादी का खुलासा करना बहुत जरूरी हो गया था अगर ये लोगों के सामने नहीं आती तो बहुत दिक्कत हो जाती राखी ने बताय कि वो बहुत डरी हुई है जिसके वजह से उनकी हेल्ट पर भी असर पड़ रहा है राखी ने ये भी कहा कि अगर वो सिंगल बगर बनती है तब भी वो आखरी सास तक आदिल से महबबत करती रहेंगी वेल अब राखी ने तो शादी का धिंडोरा हर जगव पीट दिया है लेकिन आदिल ने मीटी और फैन से मांगा है 10 से 12 दिन का समय अब देखते हैं कि आदर इतना वक्त लेकर क्या नई बात मीडिया के सामने पेश करेंगे क्या कहना है आपका इस खबर को लेकर बताइए हमें कॉमेंट सेक्शन में and also do like, follow and subscribe to Telly Masala on Facebook, Instagram and YouTube.